दोस्तों, इस वीडियो में आप अक्षौहिणी सेना की विशालता के बारे में जानने वाले हैं। दोस्तों, आज हम ये सीख सकते हैं कि कैसे होता है अहंकार में इन तीनों का नाश। धन, वैभव और वंश ना आए यकीन तो देख लो रावण कौरव कंस। दोस्तों, जब किसी युग में दुर्योधन और कंस के जैसे अत्याचारी लोग बढ़ जाते हैं, जब पाप और अधर्म अत्यधिक ताकतवर हो जाता है, जब ईमानदार लोग उस पाप के सामने लड़ने के लिए पर्याप्त नहीं होते और जब जब सच्चे लोग झूठ के सामने असमर्थ हो जाते हैं, तो तब तब उनकी रक्षा के लिए भगवान श्री विष्णु को किसी न किसी रूप में अवतार लेना ही पड़ता है, बिल्कुल जैसा महाभारत के युद्ध में हुआ। दोस्तों, ये महाभारत युद्ध मानव इतिहास का सबसे विध्वंसक युद्ध माना जाता है। विश्व युद्ध की तुलना में महाभारत युद्ध अत्यधिक भीषण है। महाभारत युद्ध की तीव्रता प्रथम विश्व युद्ध या द्वितीय विश्व युद्ध से लगभग दो गुनी बताई जाती है। बड़ी बड़ी विशाल अक्षौहिणी सेनाएं इस युद्ध में नष्ट हो गई थीं और ये महाभारत युद्ध पूरी दुनिया को योद्धाओं से खाली कर देने वाला युद्ध था। आप इस विध्वंसक युद्ध का अनुमान इस चीज से लगा सकते हो कि उस युद्ध में टोटल 18 अक्षौहिणी सेनाओं का 18 दिनों तक आमने सामने भीषण युद्ध हुआ। दोस्तों, केवल बोल देना तो बहुत आसान है कि 18 अक्षौहिणी सेना, लेकिन दोस्तों ये एक बहुत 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 बड़ी संख्या है। आखिर 18 अक्षौहिणी सेनाओं में योद्धाओं की संख्या कितनी होती है, कितने लाख योद्धा इस युद्ध की आग में शहीद हुए थे, इस छोटी सी वीडियो में सब कुछ अच्छे से बताएंगे। आप वीडियो को अंत तक देखते रहना। दोस्तों, जब कोई बड़ी सेना समुद्र के समान फैली हो, जिसका कोई और छोर ही नहीं दिखता हो, जिस फौज या सेना में लाखों करोड़ों योद्धाओं की भारी भीड़ हो, तो उस सेना को मैनेज करने के लिए एक मैनेजमेंट की जरूरत होती है और उस मैनेजमेंट के द्वारा सेना को अलग-अलग संख्या में और अलग-अलग ग्रुप्स में विभाजित किया जाता है। दोस्तों, जैसे वर्तमान में हमारी इंडियन आर्मी में सेना की संख्याओं के हिसाब से अलग-अलग ग्रुप्स जैसे section, battalion, regiment, brigade, company नाम के अलग-अलग ग्रुप्स विभाजित होते हैं, बिल्कुल इसी तरह एक विशाल अक्षौहिणी सेना भी बहुत सारे ग्रुप्स को मिलाकर बनती है। पता है कैसे? एक रथ, एक हाथी, पांच पैदल सैनिक और तीन घोड़े, उस ग्रुप को बोला जाता है एक पति। और जब ऐसे ही तीन पति के सैनिकों को एक साथ मिला दिया जाता है तो उसको बोला जाता है एक सेना मुख। और जब ऐसे तीन सेना मुख को एक साथ जोड़ते हैं तो बनता है एक गुल्म। और जब ऐसे तीन गुल्म को एक साथ मिलाते हैं तो बनता है एक गण। और जब ऐसे तीन गणों को एक साथ मिलाते हैं तो बनता है एक वाहिनी। और जब तीन वाहिनी को एक साथ मिलाते हैं तो बनता है एक प्रतना। और तीन प्रतना को एक साथ मिलाकर बनता है एक चूम। फिर तीन चूमों को एक साथ मिलाकर बनता है एक अनिकिनी। और सबसे बड़ा सेना का एक विशाल समूह बनता है दस अनिकिनी को एक साथ मिलाकर।
बनता है एक अक्षौहिणी सेना। अगर एक अक्षौहिणी सेना में योद्धाओं की संख्या देखें तो एक अक्षौहिणी सेना में होते हैं 21,870 रथ और इतने ही हाथियां होते हैं। 21,870 हाथी होते हैं, 65,610 घोड़े होते हैं और पैदल सैनिकों की संख्याओं की बात करें तो 1,09,350 होते हैं। अगर इन्हें एक साथ जोड़ें तो एक अक्षौहिणी सेना में हाथियों, घोड़े और मनुष्यों की कुल संख्या छह लाख चौंतीस हजार दो सौ तैतालीस होती थी। इस तरह 18 अक्षौहिणी सेना में टोटल मिलाकर एक करोड़ चौदह लाख सोलह हजार तीन सौ चौहत्तर सैनिक थे, जिनमें तीन लाख तिरानवे हजार छह सौ साठ हाथी, सत्ताईस लाख पचपन हजार छह सौ बीस घोड़े और बयासी लाख सड़सठ हजार चौरानवे सैनिक थे। यहाँ मात्र 18 दिनों में देश और दुनिया के लगभग सवा करोड़ योद्धा सैनिक मारे गए। इसमें करीबन 70 लाख कौरव पक्ष के थे और 44 लाख योद्धा पांडव पक्ष के वीर गति को प्राप्त हुए। दोस्तों, अब यहाँ पर एक सवाल आता है, सभी सैनिक योद्धाओं को अलग-अलग संख्याओं के ग्रुप्स में अलग-अलग नाम क्यों दिया जाता है? तो दोस्तों, ऐसा करने के दो सबसे बड़े कारण हैं। पहला सबसे बड़ा फायदा, आपातकालीन स्थिति में प्रॉब्लम कितनी बड़ी है या छोटी है, सेना का अधिकारी उसी हिसाब से सेक्शन, कंपनी, बटालियन या ब्रिगेड जिस ग्रुप की जरूरत होती है, जरूरत के हिसाब से सेना अधिकारी या राजा अपने उस सेना के ग्रुप्स को युद्ध के लिए जाने का आदेश देते हैं। और दूसरा सबसे बड़ा फायदा ये है, इससे राजा को या सेना के अधिकारी को ये समझने में आसानी हो जाती है कि हमारे कितने योद्धा कितनी संख्या में कहां पर ऑपरेशन कर रहे हैं। और इसी के साथ उम्मीद करते हैं आप कमेंट में बताओगे आपको अक्षौहिणी सेना का मतलब ठीक से समझ आ गया होगा। महाभारत और श्रीमद् भगवत गीता से संबंधित और बहुत सारी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना, ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण दोस्त।